हाय दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप इंडिया से सऊदी अरब जाने वाले हैं और नए VISA पर सऊदी अरब जाने वाले हैं तो आप MUQEEM PORTAL पर ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करेंगे, जो कि बहुत ही ज़रूरी है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा, करके दिखाऊंगा कि MUQEEM PORTAL पर आपको ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन किस तरीके से करना है अगर आप इंडिया से सऊदी अरब नए VISA पर जाने वाले हैं तो। लेकिन उससे पहले दोस्तों आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, हमारे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं, हमारे चैनल पर आपने पहली बार विजिट किया है और अभी तक आपने Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो लगातार मिलती रहे। तो दोस्तों MUQEEM PORTAL पर ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको MUQEEM की वेबसाइट पर चलना होगा। इस MUQEEM website का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ से आप डायरेक्ट इस वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं। आप ये रजिस्ट्रेशन एक दिन पहले या दो दिन पहले या तीन दिन पहले भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, लेकिन मेरी राय यही है कि आप दो दिन पहले इस रजिस्ट्रेशन को करें, क्योंकि अगर एक दिन पहले आप करने की कोशिश करते हैं, बाय the way website बंद हो जाती है या और कोई दिक्कत होती है तो फिर आपके लिए परेशानी हो सकती है। तो इसलिए आपके लिए बेहतर होगा कि आप दो दिन पहले ही MUQEEM PORTAL पर ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन कर लें। तो यहाँ पर आपको ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन करने के लिए अगर आप नए VISA पर जा रहे हैं, तो ये नए VISA वालों के लिए मैं बता रहा हूँ जो नए VISA पर सऊदी अरब जा रहे हैं, तो यहाँ पर आपको सबसे पहले दिख रहा है वैक्सीनेटेड विजिटर, इसको आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपसे आपकी नेशनलिटी पूछी जा रही है, तो यहाँ पर मैं इंडियन सेलेक्ट कर लेता हूँ क्योंकि आ, मैं इंडियन का एक रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद आपसे आपका VISA नंबर पूछा जा रहा है। VISA नंबर आपको यहाँ मिल जाएगा। आपका जो पासपोर्ट स्टाम्प है सबसे ऊपर जो आपको ये दिख रहा है सिक्स ज़ीरो सेवन सिक्स ऐसे करके सबसे ऊपर जो होगा वही आपका VISA नंबर है। इसको आपको यहाँ पर इंटर कर देना है जहाँ आपसे आपका VISA नंबर पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर मैं VISA नंबर इंटर कर देता हूँ। उसके बाद मैं नेक्स्ट पे चलता हूँ और इस रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करता हूँ। तो नए VISA पर जो भी लोग सऊदी अरब ट्रेवल कर रहे हैं उनके लिए ये रजिस्ट्रेशन अनिवार्य है। बाकी छुट्टी वालों के लिए भी अनिवार्य है, लेकिन उनको वैक्सीनेटेड रेसिडेंट पे रजिस्ट्रेशन करना है, वैक्सीनेटेड विजिटर पे नहीं करना है। तो बहरहाल मैं नए VISA वालों के लिए ये बता रहा हूँ। इसको I am not robot पे क्लिक करना, उसके बाद ये आपको वेरीफाई कर देना है। जैसे वेरीफाई करेंगे आप, आपका डिटेल्स आ जाएगा, आपका नाम, आपका passport number, date of birth, ये सारी चीज़ें आ जाएंगी, ऑटोमेटिक आ जाएंगी VISA नंबर पढ़ने के बाद। फिर आपको सेलेक्ट करना है कि किस एयरलाइंस से आप जा रहे हैं। तो बहरहाल ये मैं सऊदी एयरलाइंस सेलेक्ट कर लेता हूँ। जिस भी एयरलाइंस का टिकट आपका होगा वो एयरलाइंस आपको सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पूछा जा रहा है कि फ़्लाइट नंबर क्या है, तो जो फ़्लाइट नंबर है वो है एस वी एट नाइन वन, ये सऊदी एयरलाइंस का फ़्लाइट नंबर है। फिर पूछा जा रहा है कि आप किस तारीख में सऊदी पहुंच रहे हैं, तो ये 22 जनवरी में जनाब पहुंच रहे हैं, तो मैंने 22 जनवरी सेलेक्ट कर लिया है। फिर पूछा जा रहा है कि सऊदी में कहाँ आ रहे हैं, रियाद में आ रहे हैं या जद्दा में आ रहे हैं या और कहीं आ रहे हैं, तो यहाँ पर मैं जद्दा सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपका जहाँ का भी टिकट होगा, जद्दा का, रियाद का या फिर दम्माम का, तो वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो बहरहाल मैंने जद्दा सेलेक्ट किया है। फिर पूछा जा रहा है कि वैक्सीनेशन डोज काउंट, कितने वैक्सीन की कितनी डोज लगी है, तो यहाँ पर मैं टू डोजेज वैक्सीनेशन सेलेक्ट करता हूँ। फिर उसके बाद पूछा जा रहा है कि वैक्सीन टाइप क्या है, तो मैं यहाँ पर ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन सेलेक्ट करता हूँ, जिसको कोविशील्ड भी बोलते हैं। उसके बाद पूछा जा रहा है कि वैक्सीन की पहली डोज आपको कब लगी है, तो इसको भी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ कि वैक्सीन की पहली डोज कब लगी है, तो ये डेट यहाँ पर आप सेलेक्ट कर लेंगे। जिस भी तारीख को आपको वैक्सीन की पहली डोज लगी होगी वो तारीख आप सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद पूछा जा रहा है कि वैक्सीन आपको किस देश में लगी है, तो ये इंडिया में लगी है, तो यहाँ पर मैं इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद पूछा जा रहा है कि सेकेंड डोज आपको कौ, आ, कौन सी वैक्सीन लगी है, तो सेकंड भी कोविशील्ड की लगी है, यानी ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका की वैक्सीन है। और फिर पूछा जा रहा है कि आ, जो आखिरी डोज लगी है, यानी जो सेकेंड डोज लगी है वो कौन सी तारीख में लगी है, तो वो तारीख भी आपको सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर कि आपको कौन सी तारीख में वैक्सीन की दूसरी डोज लगी है, तो वो भी मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। फिर यहाँ पर कंट्री आपको सेलेक्ट करना है, यानी किस देश में लगी है, तो यहाँ पर मैं फिर इंडिया सेलेक्ट कर लेता हूँ। फिर उसके बाद पूछा जा रहा है, उसके बाद कुछ नहीं है, यहाँ पर आपको I am not robot पे रोबोट पे ओके करना है। उसके बाद इसको क्लिक कर देना I acknowledge पे, नियम शर्तें जो भी हैं एक बार आप चेक कर लीजिएगा कि आपने जो भी चीज़ें इसमें फिल की हैं वो सही है या नहीं सही है, ख़ास तौर पर वैक्सीनेशन को लेकर कि कौन सी वैक्सीन लगी है और कौन कौन सी तारीख में लगी है, फ़्लाइट नंबर आपका क्या है, कौन सी एयरलाइंस है, और इसके अलावा सऊदी अरब में कहाँ पे आप ट्रेवल करके पहुँच रहे हैं, जद्दा में या रियाद में या दम्माम में, उसको भी देख लीजिएगा, और किस तारीख में आप सऊदी अरब पहुँच रहे हैं वो भी देख लीजिएगा। उसके बाद आपको इसे सबमिट कर देना है। सबमिट करते हैं दोस्तों आपका ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो जाएगा और आपको ARRIVAL REGISTRATION का प्रिंट आउट अपने पास रख लेना है। उसके बाद सऊदी अरब के लिए आप ट्रेवल करेंगे। तो दोस्तों इस तरीके से आप MUQEEM PORTAL पर ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। बहरहाल सऊदी के लिए बहुत सारी फ़्लाइटें जा रही हैं, सऊदी एयरलाइंस की फ़्लाइट जा रही है, इसके अलावा Flynas, Fly Dubai, IndiGo, Go Air, SpiceJet और भी कई सारी एयरलाइंस की फ़्लाइटें लगातार सऊदी के लिए ऑपरेट हो रही हैं। तो अगर आप सऊदी के लिए ट्रैवल करना चाहते हैं तो सऊदी के लिए ट्रैवल कर सकते हैं, चाहे आप नए VISA पर जाना चाहते हो या फिर अगर आप छुट्टी पर आए हुए सऊदी अरब जाना चाहते हो तो भी आराम के साथ सऊदी अरब के लिए ट्रैवल कर सकते हो। बशर्ते अगर आपको वैक्सीन इंडिया में लगी हुई है तो आपको पाँच दिन का क्वारंटीन पैकेज भी लेना होगा। अगर आपको वैक्सीन सऊदी अरब में ही लगी हुई है तो आपको कोई क्वारंटीन पैकेज नहीं लेना है, सिर्फ आप टिकट लेंगे, उसके बाद सऊदी अरब के लिए ट्रेवल करेंगे। तो दोस्तों ये वीडियो था MUQEEM PORTAL को लेकर, ARRIVAL REGISTRATION को लेकर कि किस तरीके से नए VISA वाले MUQEEM PORTAL पर ARRIVAL का रजिस्ट्रेशन करेंगे। आपके जहन में दोस्तों कोई सवाल है MUQEEM portal arrival registration को लेकर, या और कोई सवाल है VISA, पासपोर्ट या टिकट को लेकर, तो वो सवाल आप मुझसे पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा आपके उन सवालों के जवाब देने के। तो इसी तरीके के हेल्पफुल वीडियो के लिए दोस्तों आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। Good bye.